हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं तुलसी कॉमिक्स में बाज सीरीज़ की अगली कॉमिक्स जंगबाज बाज। जंगबाज बाज अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उग्रवादियों, आतंकवादियों का सफाया करने के लिए बेहद खतरनाक एजेंट बाज बने कत्ल का लाइसेंस प्राप्त है। ईगल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का वह एक एजेंट है। बाज के साथ उसका हमशक्ल राजकुमार बाज भी है, जो प्रेतों का शहजादा है। दोनों इस बार प्रिंसेस रीना को छुड़ाने निकलते हैं, जिसका अपहरण डंकी दादा ने किया था, परंतु रीमा ने खुद बाज को खत्म करने के लिए ये जाल रचा था। उसने अंगूठी के माध्यम से बाज के शरीर में जहर उतार दिया, पर प्रेत राजकुमार बाज ने इंसानी बाज को पुनः जिंदा कर दिया। होश में आने पर हम्म, हुआ क्या था? मेरे हमशक्ल किसने चित किया तुम्हें? खुद उसी राजकुमारी ने जिसका अपहरण हो गया था। मुझे क्या मालूम था कि ऐसा हादसा होगा। जैसे ही मैं उसके पास पहुंचा, उसने खुशी में मुझसे हाथ मिलाया। उसकी तर्जनी उंगली में हीरे की जगमगाती अंगूठी थी। सुनो, ये सब कैसे हुआ? ओह एजेंट बाज, जितना सुना था उससे कहीं अधिक जाबाज हो तुम। तुमने इतनी शीघ्रता से मुझे छुड़ा भी लिया, वरना ये आतंकवादी। इसी बीच रीमा की अंगूठी से जहर बुझी पिन बाहर निकली और बाज की हथेली में चुभ गई। मुझे पिन चुभाने का पिन चुभने का एहसास तो हुआ, लेकिन तब तक तो रीमा अपना काम कर चुकी थी। फिर क्या हुआ? ये क्या किया तुमने प्रिंसेस? हाँ हाँ, सुप्रीमो की मौत का बदला लिया है मैंने। स, सुप्रीमो? हाँ बाज, तूने आतंकवादियों से ब्लैक टाइगर दल के चीफ सुप्रीमो को मार डाला था, याद है तुझे? लेकिन तो, तुम तुम सुप्रीमो की क्या लगती हो? ब्लैक टाइगर संगठन की ज्यूरी ने फैसला किया है कि जो बाज को ख़त्म करेगा वही सुप्रीमो बनेगा, और मैं अब सुप्रीमो बन गई। वैसे भी शेख गुलफाम मेरा प्रेमी था। मैंने उसकी लाश पर कसम खाई थी कि तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगी। देख, इस सुई में था खतरनाक जहर पोटेशियम साइनाइड, और अब तू खत्म। Good bye. ठाक। आह, एक ठोकर मेरी ओर से, और अब मैं चली। उसके बाद मुझे कोई होश नहीं रहा, लेकिन पोटेशियम साइनाइड के जहर से मैं बच कैसे गया, ये मैं बताऊंगा।
ये तो तुम जानते ही हो कि तुम्हारे अलावा हमारा, हमारी भी एक दुनिया है, भूत प्रेत जिन्नात की दुनिया जिन्हें तुम देख नहीं सकते। और तुम मेरे धोखे में मेरी दुनिया के लोग, और तुम्हें मेरे धोखे में मेरी दुनिया के लोग पकड़ कर ले गए, जहाँ मेरे गुरु मास्टर सैडान ने तुम्हें प्रशिक्षण प्रशिक्षण दिया। वहाँ तक कि, यहाँ तक कि मेरा यह करामाती लिबास भी दिया। मैं अपनी दुनिया के बंधे बधाए रस्म रिवाज से तंग आकर भाग आया था, और तुम सबको सीखने के बाद पोल खुल जाने के कारण भाग निकले, मेरी दुनिया से वापस अपनी दुनिया में। हाँ तब मैं एक पेशेवर कातिल था, फिर तुम्हारी जगह आकर बाज बन गया। ये तो तुम जानते ही हो कि हमारी दुनिया तुम्हारी दुनिया की तरह साइंस से बहुत आगे है। हाँ तो ज़ाहिर है तुम्हारी दुनिया में ऐसे भी कोई जहर नहीं होगा जिसकी काट हमारे पास ना हो। मास्टर सैदान ने प्रशिक्षण के दौरान बताया होगा कि यदि तुम्हें धोखे से किसी ने कोई जहर दिया तो तुम्हारी पाचन क्रिया उसे स्वीकार न करेगी, उसे बाहर निकलना, निकाला जा सकेगा। अगर तुमने तभी उपकाइया ले ली होती तो जहर बाहर आ जाता। मुझे तुम्हारा पेट दबाकर यह काम करना पड़ा। समझ में नहीं आता, रीमा तो हमारी सरकार की बहुत खास मेहमान थी, फिर यह मामला क्या हुआ? जो भी हुआ, पर रीमा ने मेरी शक्ल ज़रूर देख ली होगी और अब उसका खात्मा ज़रूरी है। मेरा ख्याल है हमें सबसे पहले अपने हेडक्वार्टर आइस को फ़ोन करना चाहिए। नहीं दोस्त, हम रीमा को ख़त्म किए बिना हेडक्वार्टर नहीं पहुंचेंगे। रीमा सिंधलैंड की राजकुमारी थी, ज़ाहिर है वापस वहीं लौटेगी। तो चलो सिनलैंड। मैं इस पूरे सिनलैंड को बता देना चाहता हूँ कि बाज क्या चीज़ है और उसे जहर देना कितना महँगा पड़ सकता है। दोनों सिनलैंड के लिए रवाना हो गए। विमान से उतरे केपटाउन एयरपोर्ट पर। यहाँ से आगे की यात्रा बोट से तय करेंगे। आगे की यात्रा बोट से शुरू हो गई। तुम्हारा नाम क्या है बोट चालक? डामर। इधर का चप्पा चप्पा मेरा देखा हुआ है। ब्रेत बाज साथ था, किंतु कोई उसे देख नहीं सकता था। क्या सिनलैंड में दाखिल होने के लिए वीज़ा ज़रूरी है? हाँ साहब, बिना वीज़ा वाले को हम सीमा में नहीं ले जाते। सिनलैंड की समुद्री सीमा शुरू होते ही उनके सैनिकों की गश्त तेज़ हो जाती है। बिना वीज़ा के तो आप उनकी सीमा में जा ही नहीं सकते। और वीज़ा भी प्रिंसेस का प्राइवेट स्टाफ क्लियर करता है। उनकी जांच इतनी पक्की होती है कि कोई गलत आदमी सिनलैंड में कदम नहीं रख सकता। बोट चालक, तुम ये लाइफ बेल्ट पहन लो। क्यों? क्यों? क्योंकि इसे पहनने के बाद आदमी समुद्र में नहीं डूबता। मैं तुम्हें मारना नहीं चाहता। बाज ने उसे लाइफ बेल्ट पहना दी। यह ठीक नहीं हो रहा है। तुम मेरा शुक्रिया अदा करो कि तुम्हें मार नहीं रहा हूँ। बाज ने उसे पानी में फेंक दिया। गुड बाय, हमें कहते हैं बाज। प्रेत बाज प्रकट हुआ। तुमने उसे ज़िंदा क्यों छोड़ दिया? किसी भी सैनिक के हत्थे लग गया तो सारा भांडा फोड़ देगा। वह शख्स वैसे भी हमें सीमा से चोरी छिपे नहीं ले जाने वाला था। इधर साहब के, इधर सबके सब जिनलैंड के प्रति वफादार हैं, इसलिए वह हमारे लिए बेकार था। परंतु ज़िंदा? मैं नहीं चाह, मैं चाहता तो यही हूँ कि सबको पता चल जाए मैं आ गया हूँ। बोट सिनलैंड की तरफ़ बढ़ती रही। इंसानों के बीच अगर तुम्हें कैसा लगता है? सबसे अच्छा तो मुझे पॉप म्यूज़िक लगता है, चाहे जैसा शोर मचा लो, कोई बंदिश नहीं।
नाचना गाना मस्त रहना, ऐसे लोग मुझे पसंद हैं। बाकी सब बेकार के कीड़े मकोड़े हैं। इसके अलावा मैं ज़रा शैतान खोपड़ी वालों से भी दो दो हाथ करना चाहता था, उनको पीटने में बड़ा मज़ा आता है। पता नहीं तुम लोग क्यों पैसे के लिए मारा मारी करते हो। हर आदमी अमीर क्यों बनना चाहता है? खाते तो सब वही हैं, पैसा तो नहीं खाते। निहायत ही घटिया और बेकार दुनिया तुम लोगों की। चोरी, डाके, लूटपाट, मारकाट। सच कहता हूँ, अगर मैंने पॉप म्यूज़िक न सुन लिया होता तो लात मारकर वापस अपनी दुनिया में चला गया होता। वो देखो, शैतान का नाम लिया और हाजिर, आ रहे हैं हमारी तरफ़। कुछ गन बोटें तेज़ी से बाज की बोट की तरफ़ बढ़ रही थी। हाँ पूरी तैयारी से हैं। माइक पर चेतावनी मिली। जहाँ हो वहीं रुक जाओ और अपने आप को हमारे हवाले कर दो। You are under arrest, be attention. बाज ने तीव्रता से नज़दीक आती बोट की तरफ़ नौका घुमा दी। क्या कर रहे हो? Be alert and attention prince Baaz, मैं इन पर हमला करने जा रहा हूँ। बोट से बोट टकरा दी बाज ने। भड़ाम! दोनों की पेट्रोल टंकी फट गई। भड़ाम! नौका उड़ने से पहले बाज पानी में गोता लगा चुका था। देखता हूँ कितनी बड़ी आर्मी है। सिनलैंड के सैनिकों की उस टुकड़ी के कमांडर ने सूचना दी। हमारे कुछ करने से पहले उसने हम पर अटैक कर दिया। एक बोट दबा कर दिया। चार आदमी मारे गए। हुआ नेवी कंट्रोल रूम में। एयरफोर्स को अलर्ट कर दो। दो कॉप्टर तुरंत भेजे जाएँ। Navy control in charge Baker ने सूचना प्रिंसेस रीमा को दी। मदाम, उसका नाम बाजी है। उसने हमारी नेवी फोर्स पर हमला कर दिया है। बाज? कैसे? उसे तो मैं ख़त्म कराई थी। वह सिनलैंड की सीमा में किस तरफ़ ज़िंदा घुस आया? सारे सिनलैंड की तमाम फोर्सेस को अलर्ट कर दो। प्रिंसेस रीमा ने अपने खास रोबोट मैन को बुलाया। बाज यहाँ पहुँच गया। सुन रहे हो तुम? ये वह सोच कर आया होगा कि सिनलैंड और सीमा रीमा को उसी तरह तबाह कर देगा जिस तरह उसने शेख गुलफाम और उसके टापू को तबाह कर दिया था। मुझे हुक्म दीजिए मदाम, मैं उसके टुकड़े टुकड़े करके आपके सामने लाकर रख दूंगा। कार्ली, तुम मेरे सबसे ज़बरदस्त योद्धा हो। मेरे वैज्ञानिकों ने तुम्हें बनाने में पूरे बीस साल लगा दिए और मैंने आज तक तुम्हें किसी ऑपरेशन पर नहीं उतारा, लेकिन लगता है इस बार तुम्हें मैदान में उतारना पड़ेगा। ज़रा मुझे अपने पैतरे दिखाना ताकि मुझे पता चले कि तुम तैयार हो। ये तो आप जानती हैं मदाम कि मैं हर प्रकार की मशीन चलाना जानता हूँ, हथियारों से लेकर उड़ने वाली मशीन चीज़ों तक। अब आप एक डेड बॉडी मंगवाइए। रीमा ने एक शव मंगवाया। मदाम, डेड बॉडी हाजिर है। मदाम, आप जानती हैं मैं इंसानी शक्ल में केवल एक विस्फोट तरंग है जो किसी भी शरीर में दाखिल हो सकती है। कार्ली किरण बनकर डेड बॉडी में समा गया। अगले क्षण लाश खड़ी हो गई। मदाम, मैं आपका सेवक कार्ली हूँ। इस शरीर में अब आप इस शरीर पर हमला करवाइए। रीमा ने आठ गनमैन बुला लिए। तुम आठों इस पर एक साथ फायरिंग करो। फायरिंग की गई। आपने देख लिया कि इन गोलियों को मुझ पर कोई असर नहीं होता। अब मेरे जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर डालिए। काट दो इसे। लाश के टुकड़े कर दिए गए। साय! अब देखिए मैं इसके शरीर को कैसे जोड़ता हूँ। मेरी वेव से नंगों को खींच लेगी।
देखिए, मैंने कितनी जल्दी से ऑपरेशन करके अपने शरीर को जोड़ भी लिया और फिर खड़ा हो गया। ये है मेरी अदृश्य किरणों का कमाल। इस तरह मैं चाहे जिसकी लाश का प्रयोग कर सकता हूँ। मैं किसी लोहे की चीज़ को पकड़कर इस तरह तोड़ सकता हूँ। ये देखिए, करण करण करण। मैं हवा की रफ्तार से दौड़ सकता हूँ। और जब मुझे ये शरीर खत्म करना हुआ, आखिरी ज़बरदस्त हमला करके ख़त्म करूँगा। ज़रा मुझे किसी ऐसी इमारत में भेजें जिसके उड़ने से आपको हानि ना हो। तुम नई कॉलोनी की इमारत नंबर सात में जाकर यह अंतिम शस्त्र दिखाओ। मैं टीवी स्क्रीन पर यह दृश्य देखूँगी। काली, कार्ली इमारत नंबर सात में चला गया। रीमा टीवी स्क्रीन पर कार्ली को देख रही थी। मदाम, मैं जहाँ भी रहूँगा आप मुझे टीवी के अपने चैनल पर देख सकती हैं। देख रही हैं ना? हाँ। देखिए, मेरे शरीर से एक साथ छः बम फटेंगे। दो हाथ, दो पैर, एक धड़, एक सिर। बम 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 बम। इमारत धराशायी हो गई। ओह, ज़बरदस्त। ये सब करने के बाद मैं फिर आपकी सेवा में हाजिर। कार्ली, तुम दुनिया में अपने किस्म के नायाब शस्त्र हो। मेरे वैज्ञानिकों ने बरसों तुम पर मेहनत करके वक्त ज़ाया नहीं किया। गेट रेडी मैं बाज के इतने टुकड़े उड़ा दूँगा जितनी उसकी हड्डियाँ हैं। समुद्र में बाज की जंग जारी थी। वो रहा। बाज ने एक बोट पर छलांग लगाई। गन बोट की संख्या बढ़ती जा रही थी। बाज ने फायरिंग का जवाब दिया। मेरी पोशाक में तो एक ऐसा बटन भी है जिसके दबाते ही मेरी दिशा में आने वाली गोलियाँ उसी दिशा में पलट जाएँगी। बाज ने बटन दबा दिया। गोलियों की दिशा पलटने लगी। तड़ तड़ तड़। और वह बाज चक्र किसी की भी गर्दन काटकर वापस मेरे हाथों में आ जाता है। एयरफोर्स एयरफोर्स के कॉप्टर ऊपर से उतरने लगे। सबका निशाना बाज था। हवाई दस्ते ने सूचना दी, दूर हट जाओ, हम उस पर बम्बार्डमेंट कर रहे हैं। गन बोटें दूर हटती चली गई। क्या ये सब मैदान छोड़कर भाग गए? प्रेत बाज अचानक उसी बोट में प्रकट हुआ। कॉप्टर मेरी तरफ़ झुक रहा है। प्रेत बाज ने बाज को पानी में उछाल दिया। सा तभी बम्बार्डमेंट शुरू हो गया। बड़ा बोट के परखच्चे उड़ गए पानी में। शुक्रिया दोस्त, तुमने मुझे बचा लिया। लेकिन तुम्हें कैसे पता चला कि बम्बार्डमेंट होने वाला है? उस वक्त मैं दुश्मनों की नौका में चहलकदमी कर रहा था। तभी एयरफोर्स कमांडर का मैसेज मिला और मैं सीधा तुम्हारे पास। कमांडर ने एयरफोर्स के दस्ते को वापस लौटने का हुक्म दिया। सब खत्म हो गया, वापस लौटो। यह मैसेज कंट्रोल रूम में पहुँचा। क्या कहा? बाज बम्बार्डमेंट में मारा गया? सूचना प्रिंसेस तक पहुँची। जब तक उसकी लाश मेरे सामने नहीं लाई जाती, मुझे विश्वास नहीं। लाश नहीं तो लाश के टुकड़े लाओ। कार्ली, तुम समुद्री तटों पर उसे तलाश करो। कार्ली एक हेलीकॉप्टर से चल पड़ा। कार्ली की आँखों में तो ऐसे लेंस फिक्स हैं जो पानी के अंदर भी देख सकते हैं, रात में भी देख सकते हैं और दूरबीन की तरह देख सकते हैं। कार्ली समुद्र के ऊपर उड़ान भरने लगा। बाज पानी के अंदर तैरता आगे बढ़ रहा था। अब मैं उनके खिलाफ गोरिल्ला युद्ध छेड़ूँगा। उनको पता ही नहीं चलना चाहिए मेरा हमला कब कहाँ से होगा। ये यहाँ बाज पानी के अंदर किसी गोताखोर की तरह बढ़ रहा है और वह समुद्र की सतह पर तैरती लाश ज़रूर उसे बाज नहीं मारा होगा।
मुझे तट पर लैंड करना चाहिए। कार्ली तट पर उतर गया। अब मैं उस तैरते मुर्दा जिसमें समा जाऊँगा। कार्ली किरण बनकर लाश में समा गया। जैसे ही बाज तट पर निकला, लाश भी तैरती वहीं आ गई। और ये सिनलैंड के सैनिक की लाश भी तैरती आ गई तट पर। बाज तटवर्ती जंगल में दाखिल हो गया। क्यों ना उसी जंगल से रीमा के विरुद्ध छापामार जंग शुरू की जाए। फ़िलहाल उस गुफा में देखता हूँ, हो सकता है मेरे काम की हो। वाह, गुफा क्या है, सुरंगों का छोटा मोटा जाल सा है, नीचे पानी। एक मगरमच्छ ने धावा बोला, ओह, तू भूखा मेरा इंतज़ार कर रहा था क्या? खप खप। अरे बेवकूफ़, जानवर में भूतों की सिखाई युद्ध कला सुंगसू का फाइटर हूँ, हाथ जिसमें उतार देता हूँ। खप। हो गया तेरा खेल खत्म। जगह पसंद आई, यहाँ तो सांप ही सांप लटके हुए हैं। बाज ने बाज चक्र फेंका तो सांपों के फन कटते चले गए। बचे कुछ सांप बिलों में गायब हो गए। आगे से मेरे रास्ते में ना आना। देखता हूँ ये सुराग कहाँ निकलता है। वेल डन, यहाँ से तो पूरा शहर साफ साफ चमकता दिखाई दे रहा है। मैं यहाँ से उड़कर चाहे जिस इमारत की छत पर जा सकता हूँ। अपना दोस्त प्रेतबाज किधर गया, पता नहीं कब कहाँ चंपत हो जाता है। जैसे ही बाज सुरंग में उतरा, आ ठाक। माय गॉड, ये तो वही सैनिक है जिसकी लाश तैरती हुई तट पर आ गई थी। भूत बन गई लाश। कार्ली का वार चट्टान से टकराया, तड़ाक। अब बेटा तू मुझे छू भी नहीं सकता। सुरंग में जंग शुरू हो गई, तड़ाक तड़ाक ठाक। मैं अपनी पावर बढ़ाकर हमला करता हूँ, तड़ाक। कार्ली है हमारा नाम। बाप रे, इसके हमले से तो पत्थर भी चकनाचूर हो, हो गया। कौन है तू? तेरा काल। मेरे आते ही आना था, मेरे हाथ ही आना था तो ले। सुंगसू का वार किया बाज ने, खप खप खप। उसी समय कार्ली ने बाज की कलाई पकड़ ली। अब इसकी कलाई तोड़कर पीस डालता हूँ। करण करण करण। बाज की कलाई टूटकर अलग जा गिरी। हा हा, मैं तेरे, मैं तेरी सब हड्डियाँ इसी तरह तोड़ डालूँगा। इस पर तो मेरे वार का असर ही नहीं। और मेरा एक हाथ। बाज ने बाज चक्र फेंका, शक शक खच। पहले कटा सर, फिर कहने लगे, फिर कटने लगे बाजू, टांगे, लाश के टुकड़े टुकड़े हो गए। मगर मेरा हाथ, हाथ की फिक्र मत करो, मैं आ गया। मैं सर्जरी भी जानता हूँ और मेरे जैसा सर्जन तुम्हारी दुनिया में नहीं मिलेगा। प्रेत बाज ने बाज का हाथ जोड़ दिया। ऐसा मलहम लगाऊँगा कि अभी भले चंगे हो जाओगे। मगर ये है क्या चीज़? कार्ली ने शरीर फिर जोड़ लिया। है, वह तो जुड़ गया। ओह, उड़ चलो बाहर जल्दी सुराग से। कार्ली ने अपना शरीर ब्लास्ट कर डाला। बड़ा किंतु बाज उड़ चुका था। तुम्हें कैसे पता चला कि उसके शरीर में बम है? मैं भूत भविष्य वर्तमान देखना जानता हूँ मित्र, क्या होने वाला है मैं समझ गया। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं बाज सीरीज़ की अगली कॉमिक्स बाज और सिंधलैंड के शोले में, जो कि इसका आगामी भाग है। तब तक के लिए धन्यवाद।